नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे नए ब्लॉग में। दोस्तों आज की वीडियो होने वाली है खर्चों के बारे में, कितना बचत आता है गाड़ियों में, सीमेंट गाड़ी जो चलती है छत्तीसगढ़ टू उड़ीसा। तो हमारी चौदह चक्के की गाड़ी है और हम आज की वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि एक चक्कर में, एक ट्रिप में एक ट्रक कितना छोड़ती है। तो भाइयों हमारा जो चक्कर शुरू हुआ था दस तारीख को हम होली के बाद ड्यूटी पर आए थे और दस को आने के बाद उस दिन काम कराना पड़ा गाड़ी का, छोटा मोटा जो काम था वो सब करा के मैं लोडिंग के लिए चला गया था आरस मेटा जो न्यू विस्टा का प्लांट है वहाँ वहाँ से मैंने लोड किया था राउरकेला डंब का सीमेंट मैंने लोड किया था इकतीस टन। दोस्तों इसमें मुझे भाड़ा मिला ग्यारह सौ रुपये का, इसमें भाड़ा लगा था। तो हमारा इसमें बन गया चौंतीस हज़ार एक सौ रुपये का हमारा इसमें भाड़ा लगभग बन गया। तो भाइयों उसके बाद फिर वहाँ से मैं खाली करके दूसरे दिन राउरकेला से मैंने आयरन लोड किया था रायगढ़ घरघोड़ा का। तो इसमें मैंने लोड किया था भाइयों चवालीस टन मुझे खनिज विभाग से हमारी गाड़ी को मिला हुआ है पासिंग, तो मैंने चवालीस टन लोड किया था। माल माल हमारा इसमें आया था इकतीस टन चार सौ, तो इसमें हमारा भाड़ा लगा था सात सौ पचास रुपये मात्र। भाड़ा बहुत कम है भाई, तो सात सौ पचास रुपये का भाड़ा मिला था। इसे हम अगर गुणा करें तो हमें मिला यहाँ पर तेईस हज़ार पाँच सौ पचास रुपया राउरकेला से रायगढ़ का भाड़ा। उसके बाद भाइयों गाड़ी हमारी खाली हुई और फिर हम चले गए अंबुजा माइंस, जहाँ से हमने कोयला लोड किया अंबुजा सीमेंट बलौदा बाज़ार का। तो वहाँ भाड़ा हमें लगा छः सौ पचास रुपया और हमें वहाँ माल मिला उनतीस टन, क्योंकि वहाँ पर अंडर लोड दिया जाता है, बयालीस टन पासिंग होती है गाड़ी की, तो बयालीस टन हमें वहाँ से कोयला मिला और हम फिर ये कोयला लेकर के खाली किए बलौदा बाज़ार अंबुजा सीमेंट प्लांट में। तो इस तरह से दोस्तों हमारी गाड़ी तीन लोड लिए हमने और तीनों लोडों में हमारा जो भाड़ा बना, सबको अगर हम कैलकुलेट करते हैं तो आखिरी में हमारा कुल जमा भाड़ा आता है छिहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये का भाड़ा हमें यहाँ पर प्राप्त होगा। तो भाई इसमें अब खर्चा निकालेंगे हम। तो दोस्तों इसमें हमारा खर्चा आ गया डीजल का। डीजल हमने यहाँ पर खर्च किया तीन सौ बासठ लीटर डीजल मेरी गाड़ी में आया और हमारी गाड़ी चली थी एक हज़ार बारह किलोमीटर। तो अगर इसको average निकालें तो वही आता है दो सौ दो पॉइंट सेवन नाइन का average आया मेरा इस बार। तो इस तरह से average आया और हमारा डीजल का जो पैसा हुआ वह बना चौंतीस हज़ार सात सौ पचास रुपये का डीजल खर्चा। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं टोल के खर्चे के बारे में। टोल हमारा भाई वो यहाँ पर आ, दो टोल नहीं तीन टोल जा, जाने में लगा, तीन टोल आने में लगा। तो टोल का जो पैसा बना हुआ टोटल चौंतीस सौ रुपये समथिंग समथिंग मानिए चौंतीस सौ रुपये का यहाँ पर टोल का पैसा लग गया। उसके बाद जो ड्राइवर को फिक्स खर्चा दिया जाता है, हमें जो फिक्स खर्चा मिलता है उसका हिसाब कुछ इस तरह से है। पैंतीस सौ रुपये सीमेंट भर के जाने का राउरकेला पैंतीस सौ रुपये हमारे यहाँ फिक्स खर्चा है सीमेंट का, तो पैंतीस सौ रुपया वो हो गया। और पंद्रह सौ रुपया राउरकेला से रायगढ़ आने का पंद्रह सौ रुपया ये हो गया। उसके बाद हमें बारह सौ रुपया कोयला का जो अंबुजा माइंस है, अंबुजा सीमेंट फैक्ट्री है, यहाँ पर बारह सौ रुपये दिया जाता है। तो इस तरह से उसको टोटल करने पर हमें बासठ सौ रुपया फिक्स खर्चा ड्राइवर को यहाँ पर लगा। दोस्तों अब हमारे सारे खर्चों को हम इसमें से माइनस करते हैं, जो हमारा टोटल भाड़ा हुआ है छिहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये। तो इसमें से हम माइनस करते हैं तो हमें बत्तीस हज़ार एक सौ पचास रुपये यहाँ पर भाड़ा हमें बचत आ रहा है। दोस्तों अगर हम इसे राउंड फिगर लेके चलें तो इसे हम तीस हज़ार मान सकते हैं, क्योंकि इसके अलावा अन्य और खर्चे होते हैं जो जैसे इसमें बिल्टी कमीशन लगा है, हर ट्रिप में हज़ार रुपया, उसको हम लोग राउंड फिगर लेके चलेंगे, और पाँच सौ रुपया यहाँ लगा है अंबुजा माइंस में। इस तरह से हम उसको दो हज़ार रुपये पकड़ लेते हैं राउंड फिगर में। तो भाई तीस हज़ार रुपया हमारी गाड़ी ने यहाँ पर काम करके दिया, ऐसा हम मान सकते हैं, जो कि एग्जैक्ट सही भी है। जो मैं भाड़ा बता रहा हूँ सारे भाड़ा यूनिक है, एंथेटिक है, इसमें सौ दो सौ का फ़र्क होगा ट्रांसपोर्ट के अनुसार, किसी ट्रांसपोर्ट में कम, किसी ट्रांसपोर्ट में ज़्यादा, और भाड़ा भी अप डाउन होते रहता है। खाली उसमें सौ दो सौ का ही लेकिन फ़र्क आएगा। मैं जो भाड़ा बता रहा हूँ वो एक्चुअल में सही भाड़ा है। तो इस तरह से भाड़ा अभी मिल रहा है भाइयों। तो हमारी गाड़ी ये जो चक्कर हुआ, हमारा ट्रिप हुआ, इसको हमें कंप्लीट करने में छः दिन लग गए। एक्चुअल में इसे पाँच दिन लगना चाहिए था, लेकिन जो मैं सीमेंट लेके गया था वह दो पार्टी में खाली कराया गया। दो पार्टी में खाली कराने से क्या होता है, गाड़ियों को ज़्यादा टाइम लगता है, तो उसमें मेरा टाइम चला गया एक दिन। तो ये चक्कर मेरा छः दिन का लगा, एक्चुअल में पाँच दिन में हो जाना चाहिए था मेरा ये चक्कर कंप्लीट, तो एक दिन का लॉस वहाँ हो गया। फिर भी मान सकते हैं छः दिन में यह चक्कर हुआ और तीस हज़ार रुपये मेरी गाड़ी यहाँ पर छोड़ी है। चौदह चक्की की गाड़ी तीस हज़ार रुपये सीमेंट ट्रांसपोर्ट जो करती है उड़ीसा में, इस तरह से बचत आ रहा है। मोटा मोटा तीस से पैंतीस हो जाएगा, चालीस हो जाएगा, बाकी तीस के आसपास ही इस तरह से हमारी गाड़ी छोड़ती है। तो भाई अगर हम इसे एक महीने के हिसाब से देखें तो छः दिन का चक्कर लगा, अगर ऐसे ही बराबर लगे चक्कर तो महीने में हमारा अब मानिए पाँच चक्कर हमारा लग जाएगा। तो पाँच चक्कर अब तीस हज़ार रुपये पर चक्कर गाड़ी छोड़ रही है, तो हम उसको कैलकुलेट करें तो लगभग डेढ़ लाख रुपया आसपास एक गाड़ी अभी इतना अर्न कर रही है, ऐसा लगता है मुझे। तो इस तरह से मैंने अभी आपसे साझा किया कि एक चौदह चक्के की गाड़ी इस तरह से छोड़ रही है सीमेंट में, और कई बार भाड़ा भी अगर तेज़ हो जाए तो थोड़ा ज़्यादा भी छोड़ देती है, लेकिन एक लाख पचास हज़ार, एक लाख चालीस हज़ार उसके ऊपर नीचे ही चलते रहता है। और कभी-कभी अच्छा भाड़ा कहीं मिले तो कुछ ज़्यादा भी हो सकता है, लेकिन आप मान के चलिए डेढ़ लाख रुपए को आप एवरेज पकड़ के चलिए, डेढ़ लाख रुपए तक का काम करती है। इसमें भाइयों अब मंथ के एंड में इसमें हमें ड्राइवर को तनख्वाह देना होगा इसी पैसे में। ड्राइवर का तनख्वाह मानिए एक लाख पचास हज़ार रुपये गाड़ी काम करती है तो पंद्रह हज़ार रुपये इसमें ड्राइवर का पेमेंट माइनस किया जाएगा। उसके बाद जो गाड़ी का पेपर का खर्चा है वह आठ से दस हज़ार रुपये लगता है, क्योंकि इसमें बीमे का खर्चा और फिटनेस, टैक्स, परमिट सारे खर्चों को अगर हम पर डे पर मंथ के अनुसार हम डिवाइड करें तो हम राउंड फिगर उसे मान के चलेंगे दस हज़ार रुपया यहाँ पे हमारा और माइनस हो जाएगा। और भाइयों इसके बाद आता है सबसे बड़ा खर्च जो ट्रांसपोर्टिंग बिजनेस में लगता है वह है टायरों का। तो हर महीने का एक टायर आप मान के चलिए कि हर गाड़ी में हर महीना बीस से पच्चीस हज़ार रुपये का आपको टायर, एक टायर लगाना ही है, भले एक साथ नहीं लगे हो, हर महीना नहीं लगेगा, लेकिन तीन से चार महीना में एक जोड़ी आपने दे दिया, दो महीना में एक जोड़ी दे दिया, इस तरह से ये खर्चा होता है। तो डेढ़ लाख रुपए में हम माइनस करेंगे अब पच्चीस हज़ार रुपये ये और पच्चीस हज़ार रुपये और खर्चे भाइयों। तो देखो अब एक लाख रुपये हमारे पास बचत आ रहा है, एक लाख बचत आ रहा है, तो इसमें अब मानिए आपका किस्त कितने का है, किस्त आप सत्तर हज़ार पकड़िए, अस्सी हज़ार पकड़िए, उसके बाद आपके पास तीस एक हज़ार रुपये बचेगा। जो गाड़ी को अन्य जो मेंटेनेंस का खर्च है, टूट फूट है, उसमें वह पैसा आपका लग जाना है। तो आपकी गाड़ी अगर किस्त में है तो बिल्कुल पैसा ज़्यादा बचना नहीं है, फूक फूक के कदम रखना है। ये ट्रांसपोर्ट बिजनेस बहुत रिस्की बिजनेस है, बहुत इसमें रिस्क ज़्यादा है। अगर थोड़ा सा भी अतिरिक्त खर्चा कहीं हो गया तो गाड़ी लॉस कर जाती है, और उस लॉस को कवर करने के लिए हम जैसे जो ड्राइवर भाई हैं या जो जिनके पास और काम धंधा नहीं है उनको इस वक्त फिर परेशानी होती है, और जिनके पास काम धंधा है कहीं और से भी आय का साधन है पैसे आने का, तो उनको परेशानी नहीं होती, वो मैनेज कर लेते हैं। और यहीं पे हमारे ड्राइवर भाई होते हैं जो सिंगल मोटर मालिक हो, मालिक होते हैं, वो फेल कर जाते हैं, क्योंकि मार्केट बढ़िया चलता रहे तो इस तरह से पैसा बचता है। और इसमें आप बारिश पकड़ लीजिए, एक से दो महीना तीन महीना बारिश का सीज़न आता है जिसमें काम ज़रा मंदा हो जाता है, खासकर सीमेंट का जो काम है वो पूरी तरह से मंदा हो जाता है और माल मिलने में दिक्कत होती है, गाड़ी दो दो तीन तीन दिन खड़ी रहती है। तो ऐसी सिचुएशन में उस मंदी के दौर से निपटने के लिए ड्राइवर के पास या मालिक के पास अतिरिक्त पैसा होना चाहिए। ये सब बात आज की थी भाइयों। तो वीडियो आज की इस बारे में थी, जितनी मैंने जानकारियाँ दी है ये लगभग सब सही जानकारी है। इतना ही हमारे एरिया की गाड़ी छोड़ रही है, सीमेंट में चलने वाली गाड़ी, आयरन में चलने वाली गाड़ी और कोल में चलने वाली गाड़ी। तो इस तरह से पूरा मसला है भाइयों। अगर आप भी ट्रांसपोर्ट बिजनेस में आना चाहते हैं, अगर आप भी गाड़ी लेना चाहते हैं, तो मुझे उम्मीद है कि आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। और अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ भाई वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। तो आज की वीडियो को मैं यहीं पे एंड कर रहा हूँ। मिलेंगे फिर से आपसे किसी और वीडियो में नई नई जानकारियों के साथ। तब तक के लिए अपने भाई को दीजिए विदा। मिलेंगे फिर से। जय श्री राम, जय हिंद।